Hello everyone, I am Bhavna and you are watching Bhawna Education Diary. तो इस वीडियो में हम Indian Independence Day, जो आज हम 74th Indian Independence Day celebrate कर रहे हैं, तो इससे रिलेटेड कुछ इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज और कुछ क्वेश्चंस जो ज़रूरी हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो सभी इम्पॉर्टेंट एग्जाम्स के लिए जो 2020 में होने वाले हैं उन सभी के लिए ये वीडियो यूज़फुल है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और press bell icon for more notification. तो स्टार्ट करते हैं। और अगर अभी तक आपने हमें बाकी सोशल नेटवर्किंग साइट पर ज्वाइन नहीं किया है, आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। और इसके साथ ही कुछ बाकी इम्पॉर्टेंट videos जो आपके लिए यूज़फुल हो सकती हैं उन्हें आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, तो हमारा डिस्क्रिप्शन चेक करना भी मत भूलिए। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन सबसे सिंपल है, सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसको आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो when did India gain independence from Britain? तो ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है, बट मुझे लगा डालना चाहिए क्योंकि आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो इसका आंसर सबको पता है, इसका आंसर है 15 अगस्त 1947। तो हमें इस दिन ब्रिटेन से आज़ादी मिली थी। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was known as the father of revolutionary thoughts? तो यहाँ पे जो क्रांतिकारी थॉट्स हैं इनके फादर किन्हें बोला जाता है? तो इनके जो फादर हैं वो बिपिन चंद्र पाल को बोला जाता है। तो बिपिन चंद्र पाल से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, बाल पाल लाल, बाल पाल लाल। तो आपको इनकी फुल फॉर्म comment section में बतानी है कि बाल पाल लाल की फुल फॉर्म क्या होती है। अब इसके साथ ही नेक्स्ट क्वेश्चन है, first president of Indian National Congress. तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना जैसे हम सभी जानते हैं 1885 को इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुई थी और इसकी स्थापना ए ओ ह्यूम ने की थी, ये भी इम्पॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जब इनकी स्थापना हुई थी तो पहले प्रेसिडेंट कौन थे? तो इनमें से पहले प्रेसिडेंट, I hope आपको पता चल गया होगा। तो पहले प्रेसिडेंट मैं आपको बताती हूँ, उनका नाम है विमेश चंद्र बख्शी, वो Banerjee, sorry W C Banerjee, Womesh Chandra Banerjee, W C Banerjee.
नेक्स्ट क्वेश्चन इज, पहले governor general of India after independence. इसमें काफ़ी बच्चों को कंफ्यूजन होती है। तो जैसे कि अगर जनरली पूछ लिया जाता है first governor general of India, और यहाँ पे अगर लगा देते हैं first governor general of India after independence, तो यहाँ पे आंसर बदल जाता है। तो ये चारों ऑप्शंस के साथ जो हमारा गवर जो हमारे गवर्नर जनरल है पहले इंडिपेंडेंट इंडिया के, वो है माउंटबेटन। तो आफ्टर इंडिपेंडेंस है ये। उसके बाद यहाँ पे हुरु, यहाँ पे डिस्कवरी ऑफ इंडिया बुक किसने लिखी है? तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया की जो बुक है वो जवाहरलाल नेहरू ने लिखी है। ये जवाहरलाल नेहरू जी हमारे देश के पहले प्रेसिडेंट, सॉरी पहले प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं और इनका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल है, तो इसीलिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which language was the newspaper Kesari founded by Bal Gangadhar Tilak published? तो यहाँ पे जो कौन सी लैंग्वेज में केसरी न्यूज़पेपर, केसरी न्यूज़पेपर जिसे बाल गंगाधर तिलक जी ने यहाँ पे इसको क्या किया था, फाउंड किया था, तो वो कौन सी लैंग्वेज में पब्लिश हुआ था? तो वो पब्लिश हुआ था हमारी मराठी लैंग्वेज में। Correct option is option D. Next question is, who started Arya Samaj in 1875? 1875 में यहाँ पे आपके और भी क्वेश्चंस कैसे तैयार हो गए कि मान लीजिए आर्य समाज का ईयर पूछ सकते हैं, तो आर्य समाज का ईयर जो है वो 1875 है और आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने की थी। Next question is, the father of the nation, किसने हमारे महात्मा गांधी जी को द फादर ऑफ नेशन जो है वो टाइटल दिया था? तो चारों ऑप्शंस आपके सामने हैं, आई होप आपको पता चल गया होगा। तो करेक्ट जो आंसर है वो है सुभाष चंद्र बोस। इन्होंने महात्मा गांधी जी को द फादर ऑफ नेशन का टाइटल दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, यहाँ पे ऐसे कौन से फ्रीडम फाइटर हैं जो हंगर स्ट्राइक के टाइम पर जिनकी जेल में मृत्यु हो गई थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जतिंद्र नाथ दास। इनकी मृत्यु कब हुई थी? जेल में हंगर स्ट्राइक के दौरान। अब यहाँ पे लोकहितवादी किसे कहा जाता है? इनमें से किस पर्सन को लोकहितवादी कहा जाता है? तो लोकहितवादी गोपाल हरि देशमुख को कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which one of the following is the correct full form of B R Ambedkar. तो बी आर अंबेडकर की जो बी आर अंबेडकर जी हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली में इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है और इसके साथ ही इन्हें ड्राफ्ट, इन्होंने ड्राफ्टिंग कमेटी भी बनाई है और ये ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड भी रह चुके हैं। ड्राफ्टिंग कमेटी में टोटल सेवन मेंबर्स थे, तो ये इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद यहाँ पे इनका पूरा नाम क्या है? तो इनका पूरा नाम है भीमराव रामजी अंबेडकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा birth place of Jawaharlal Nehru. तो यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू जी का फर्स्ट जो सॉरी जवाहरलाल नेहरू जी का बर्थ प्लेस कौन सा है? तो ये चारों ऑप्शंस में उनका बर्थ प्लेस है इलाहाबाद, ये यूपी के अंदर है Allahabad. Next question is who is the architect of the Indian constitution. तो इंडिया इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्किटेक्ट आर्किटेक्ट कौन है? तो यहाँ पे उनके आर्किटेक्ट हैं B R Ambedkar. Correct option is option A. Next question is Deshbandhu किसे कहा जाता है? तो देशबंधु यहाँ पे इन चार ऑप्शंस में से किसे कहा जाता है? वो चित्तरंजन दास को कहा जाता है। गांधी जी पे जो आक्रमण हुआ था उसके दौरान उनकी मृत्यु यहाँ पे कब हुई थी? तो ये थर्टी जनवरी 1948 को हुई थी। Next question is where was the first conference of the Indian National Congress held. तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना 1885 में जैसे कि हुई थी, तो यहाँ पे इनकी इनका जो फर्स्ट कॉन्फ्रेंस है वो कहाँ पर हुआ था? तो फर्स्ट कॉन्फ्रेंस इनका बॉम्बे में हुआ था। नेक्स्ट है when was Bhagat Singh hang to death. तो यहाँ पे भगत सिंह को डेथ कब, उनकी डेथ कब हुई थी हैंग्ड के थ्रू? तो यहाँ पे उनकी डेथ हुई थी ट्वेंटी थर्ड मार्च 1931 को। बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है महात्मा गांधी जी का बर्थ प्लेस कौन सा है? तो महात्मा गांधी जी का बर्थ प्लेस है Porbandar. Next question is who started the political party Swatantra. Swatantra जो पॉलिटिकल पार्टी है वो किसने स्टार्ट की थी? तो ये चारों में से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? करेक्ट ऑप्शन है सी राजगोपालाचारी।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is known as the iron man of India? तो इनमें से आयरन मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो इसमें जो मोस्टली क्वेश्चन है जो यहाँ पे generally constitution Indian independence act, Indian independence जो डे है इससे रिलेटेड है। तो आज जो यहाँ पे हमारे देश के पीएम ने, नरेंद्र मोदी जी ने जो इम्पोर्टेंट स्पीच दी है उस स्पीच पर भी हम एक वीडियो लेकर आएंगे। तो यहाँ पे आपको वो स्पीच खुद भी अच्छे से पढ़नी है, तो सुननी थी वैसे, जिन्होंने नहीं सुनी है उनके लिए यहाँ पे उस स्पीच को थोड़ा सा जानना ज़रूरी है, क्योंकि वो जानना इसलिए ज़रूरी है उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट इश्यूज जो हैं वो उठाए हैं, तो वो सारे इश्यूज इंपॉर्टेंट हैं और जिन टॉपिक्स के बारे में कहा है वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाने के चांसेस हैं। तो देखते हैं यहाँ पे iron man of India Sardar Vallabh Bhai Patel को कहा जाता है। अब ये क्वेश्चन, ये तो जीके में भी आता है, कॉन्स्टिट्यूशन में भी है, हर फॉरएवर क्वेश्चन है, ये एवरग्रीन क्वेश्चन है। तो first women president of Indian National Congress, तो, अ, first women president of Indian National Congress है वो एनी बेसेंट है। Correct option is option B. Next question is father of Indian Renaissance. Indian Renaissance के फादर कौन है? तो वो यहाँ पे हैं Raja Ram Mohan Roy. Next question is who was the first and last Indian governor general of India? तो first and last governor general of India है यहाँ पे सी राजगोपालाचारी। ये पहले ही बने थे, उसके बाद इस सिस्टम को खत्म कर दिया गया था, तो इसीलिए ये पहले भी हैं और आखिरी भी। The Indian struggle, the Indian struggle नाम की बुक किसने लिखी है? तो ये बुक लिखी है सुभाष चंद्र बोस ने। Next question is which is the autobiographical book जो जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा लिखी गई है, उस बुक का नाम क्या है? तो उस बुक का नाम है एन ऑटोबायोग्राफी। जो जवाहरलाल नेहरू जी ने बुक लिखी है, ऑटोबायोग्राफिकल बुक है ये, और इस बुक का नाम ही है एन ऑटोबायोग्राफी। तो यहाँ पे जो गा-, महात्मा गांधी जी की हत्या में जिनका हाथ था, जिन्होंने की है, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है नाथूराम विनायक गोडसे। इनकी बुक है जो इंडिया में पब्लिश होना अलाउड नहीं है, जिसमें शायद उन्होंने ये रीज़न दिया है कि उन्होंने गांधी जी को क्यों मारा, ये बहुत ही डिस्प्यूटेबल जो है टॉपिक है। तो इसको यहाँ पे बस मेन चीज़ यही है कि किसने, कौन, किसने इनको एसेसिनेट किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the governor general during the revolt of 1857? 1857 के टाइम पीरियड में जो रिवॉल्ट हुआ था उस टाइम गवर्नर जनरल कौन थे? तो उस टाइम गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कैनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी इरविन पैक्ट कब साइन हुआ था? गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो ये समझौता हुआ था 5 मार्च 1931 को, फिफ्थ मार्च 1931 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which movement is also known as August movement? इसमें से कौन से मूवमेंट को अगस्त मूवमेंट कहा जाता है? तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option B, quit India movement, Bharat छोड़ो आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से कौन सी ऐसी बुक है जो जवाहरलाल नेहरू जी ने नहीं लिखी है? तो यानी कि तीन बुक लिखी हैं और एक बुक नहीं लिखी है, तो उस बुक का नाम है India of my dreams. India of my dreams ये नेहरू जी ने नहीं लिखी है। तो the unity of India, the discovery of India, the glimpses of world history, ये तीनों बुकें नेहरू जी ने लिखी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट कौन से ईयर में स्टार्ट किया था? In which year Mahatma Gandhi launch the non cooperation movement? The correct answer is answer B, 1920। Gandhi ji ने काफ़ी सारे मूवमेंट्स किए हैं, सभी मूवमेंट्स इंपॉर्टेंट हैं, तो उसमें कुछ तीन तीन ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, quit India movement, non cooperation movement है, यहाँ पे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है, ये थोड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट इसके साथ साथ छोटे छोटे और इंपॉर्टेंट है, जैसे कि चंपारण हो गया, खेड़ा हो गया, तो ये इंपॉर्टेंट है। Next question is, when was B R Ambedkar awarded India's highest civilian Bharat Ratna award? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है 1990। Next question is, Nightingale of India, who is known as Nightingale of India? तो यहाँ पे नाइटिंगल ऑफ इंडिया कहा जाता है सरोजनी नायडू को। Next question is, in which year Gopal Krishna Gokhale started the newspaper Hitavada? तो हितावदा न्यूज़पेपर गोपाल कृष्ण गोखले के थ्रू स्टार्ट किया गया था और ये स्टार्ट किया गया था 1911 में, 1911 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, where was Mahatma Gandhi when when India got independence? तो जब भारत को स्वतंत्रता मिली उस वक्त महात्मा गांधी जी कहाँ पर थे? तो वो कैलकाटा में थे। Option A is correct. Next question is, who wrote the book Discovery of India? Discovery of India book लिखी किसने है? तो ये बुक लिखी है जवाहरलाल नेहरू जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जनगण मन अधिनायक ये इनके राइटर कौन है? तो जनगण मन जो हमारा राष्ट्रीय गान है इसके जो यहाँ पे राइटर हैं वो रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं। तो इसीलिए करेक्ट जो आंसर है वो है option D. National song of India कौन सा है? तो नेशनल सॉन्ग ऑफ इंडिया है Vande Mataram. Next question is, name the viceroy of India when the Rowlatt Act was repealed. जब रॉलेट एक्ट को पास रिपील किया गया था उस वक्त वायसराय कौन थे भारत के? वो लॉर्ड रीडिंग थे। Next, where was the provisional government of India, where was the provisional government of independent India Azad Hind form? तो ये कहाँ पे हुई थी? सिंगापुर में हुई थी। Who was the Bal in Lal Bal Pal? तो लाल बाल पाल में बाल जो है वो किसके लिए कहा गया है? तो वो कहा गया है बाल गंगाधर तिलक के लिए। आपको ये बताना है कि लाल बाल पाल के फुल फॉर्म क्या है, comment section में ज़रूर बताइएगा। Lal Bal Pal. Next question is, the first Indian National Army was founded by? तो पहली इंडियन नेशनल आर्मी जो है किसने फाउंड की थी? तो वो फाउंड की थी कैप्टन मोहन सिंह ने। करेक्ट जो इसका ऑप्शन है वो ऑप्शन बी है। Next question is, what does the blue wheel that appears in the Indian national flag stand for? तो यहाँ पे जो नेशनल फ्लैग के अंदर ब्लू व्हील है, यहाँ पे जिसके अंदर 24 जो है यहाँ पे डंडियाँ होती हैं, तो ये किस चीज़ का प्रतीक है? तो ये जो व्हील है ये the wheel of law of justice का प्रतीक है। Next question is, Swaraj is my birth right and I shall have it. और बर्थ स्वराज जो है वो मेरा बर्थ राइट है और इसे मैं लेकर रहूंगा। ये किस, ये कौन से केस में, सॉरी, ये किसने कहा था? तो ये बाल गंगाधर तिलक ने कहा था।
अब लास्ट क्वेश्चन है आज के लिए, Kuka movement is also with which of the following state? तो कुका मूवमेंट कौन से स्टेट में, स्टेट से रिलेट करता है, कौन से स्टेट से जुड़ा हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है पंजाब। कुका मूवमेंट पंजाब से जुड़ा हुआ है। So that's all from my side and don't forget to subscribe my channel. Thank you.